नमस्कार मित्रों, मैं Avinash Ranjan Gupta आपका अपने चैनल हिंदी भाषा और साहित्य में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज मेरे वीडियो का विषय व्याकरण से जुड़ा हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ समास है। समास का क्या अर्थ है, समास की आवश्यकता क्या है, समास के भेद क्या है, समास को पहचानने का तरीका क्या है, समास से जुड़ी हुई विशेष बातें क्या हैं, हम इन सभी बिंदुओं पर एक एक करके विचार करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और मेरा ये मानना है कि अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देखा तो समास से जुड़ी आपकी लगभग लगभग सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी।
समास कंपाउंड। समास शब्द का अर्थ। समास शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है छोटा रूप या संक्षिप्तीकरण। अतः जब दो या दो से अधिक शब्द अपने बीच के विभक्तियों का लोप करके या अपने बीच में आने वाले शब्दों का लोप करके छोटा रूप बनाते हैं तो उसे समास, सामासिक शब्द या समस्त पद कहते हैं। शब्द रचना। हिंदी भाषा में शब्दों की रचना कई विधियों से होती है, जैसे उपसर्ग लगाकर, प्रत्यय लगाकर, संधि के माध्यम से। ऐसे ही हम लोग समास के माध्यम से भी शब्द रचना कर सकते हैं, जैसे रसोई के लिए घर, रसोई घर, ये भी एक शब्द रचना की प्रक्रिया है। समास के लाभ। सामासिक शब्दों के प्रयोग से हम गागर में सागर भर सकते हैं, क्योंकि इस विधि से हम वाक्यों के बीच आए अनावश्यक विभक्तियों को हटा देते हैं, जिससे शब्दों में भावों की अभिव्यक्ति या संप्रेषण का काम पूरा हो जाता है। उदाहरण के लिए, दही में डूबा हुआ वड़ा की जगह दही वड़ा लिखकर एक ही शब्द में संप्रेषण, कम्युनिकेशन पूरा हो जाता है। सामासिक शब्दों का ज्ञान या सामासिक शब्द रचना का ज्ञान जब हमें हो जाता है, तब हम प्रतियोगितामूलक परीक्षाओं में भी जहां शब्द संख्या निर्धारित रहती है, वहां पर भी कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा अपने भावों को व्यक्त कर सकते हैं।
समास के मुख्यतः दो अंग होते हैं, पूर्व पद और उत्तर पद। पूर्व पद या उत्तर पद शब्दों को ही कहा जाता है। जैसे रसोई के लिए घर शब्द में से के लिए विभक्ति का लोप कर देने के बाद शब्द बना रसोई घर, जो एक सामासिक शब्द है। यहाँ रसोई पूर्व पद है और घर उत्तर पद है। दोनों का मेल जब हो जाता है तो उसे समस्त पद कहते हैं और समस्त पद को पुनः विस्तृत रूप देने के विधि को समास विग्रह कहते हैं। जैसे विद्यालय, विद्या के लिए आलय, ये समास का विग्रह है। माता पिता, माता और पिता, ये समास का विग्रह है। समास के प्रकार। पहला, अव्ययीभाव समास, एडवर्बियल कंपाउंड। तत्पुरुष समास, डिटर्मिनेटिव कंपाउंड। द्वंद्व समास, कोपुलेटिव कंपाउंड। बहुव्रीहि समास, एट्रीब्यूटिव कंपाउंड। द्विगु समास, न्यूमेरिकल कंपाउंड। कर्मधारय समास, अपोजिशनल कंपाउंड। इसे आसानी से समझने और याद करने के लिए इन छहों समासों को हम लोग वर्ण क्रम के अनुसार लिख लेंगे। इस हिसाब से सबसे पहला अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास और अंत में बहुव्रीहि समास आएगा। अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास में प्रायः पहला पद या पूर्व पद अव्यय होता है। अव्यय अर्थात वे शब्द जो लिंग, वचन, काल के अनुसार नहीं बदलते। संस्कृत के उपसर्ग युक्त पद भी अव्ययी समास होते हैं, अधिकांश निषेधात्मक उपसर्गों के अतिरिक्त। पहचानने का तरीका। अव्ययीभाव समासों को पहचानने का तरीका है कि इनके पूर्व पद में अनु, आ, भर, प्रति, यथा आदि का बहुधा प्रयोग होता है और कभी-कभी एक ही शब्द दो बार आते हैं और बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। दिन दिन, रातों रात, गांव गांव, हाथों हाथ इत्यादि। ये या तो एक ही शब्द होते हैं या एक दूसरे में थोड़ी सी भिन्नता होती है। उदाहरण, यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, प्रतिदिन, प्रत्येक दिन या हर दिन, आ समुद्र, समुद्र पर्यंत, भरपेट, पेट भरकर, आजीवन, जीवन पर्यंत या जीवन भर, दरअसल, असल में। इसके अलावा घर घर, प्रत्येक घर, हाथों हाथ, हाथ ही हाथ में, रातों रात, रात ही रात में, गांव गांव, हरेक गांव। इन समासों में एक बात जो ध्यान देने वाली है वह ये कि इनका रूप कभी भी नहीं बदलता। जैसे यथाशक्ति, आप इसे यथाशक्तियाँ ये नहीं कर सकते। जैसे प्रतिदिन, आप इसके रूप को बदल नहीं सकते, इसीलिए इसे अव्ययीभाव समास कहा जाता है, जिसमें व्यय ही ना हो, जिसमें कोई खर्च ही ना हो, जो जैसा है वो वैसा ही बना रहता है। कर्मधारय समास, अपोजिशनल कंपाउंड। कर्मधारय समास में दो पद होते हैं। कर्मधारय समास के दोनों पदों में एक संबंध होता है। ये संबंध या तो उपमेय उपमान का होगा या विशेषण विशेष्य का। यहाँ आपके लिए ये समझ लेना जरूरी है कि उपमेय और उपमान होता क्या है। जैसे मैंने एक शब्द कहा चंद्रमुखी, तो मैंने मुख की तुलना चांद से की, तो यहाँ मुख उपमेय हो जाएगा और जिसके साथ तुलना की जा रही है अर्थात चांद, वो उपमान हो जाएगा। वैसे ही विशेषण विशेष्य का भी संबंध होता है। जैसे नीलकमल, कमल संज्ञा है और नील विशेषण अर्थात एडजेक्टिव। कैसा कमल? नीलकमल। ये इसमें एक खास बात यह है कि इसके विग्रह होने पर के समान, रूपी, है जो आदि का प्रयोग होता है। जैसे पुरुषोत्तम, पुरुषों में है जो उत्तम, है जो। महापुरुष, महान है जो पुरुष। प्राणप्रिय, प्राणों के समान प्रिय। देहलता, देहरूपी लता। तत्पुरुष समास, डिटर्मिनेटिव कंपाउंड।
तत्पुरुष समास का दूसरा पद पर पद प्रधान होता है, अर्थात विभक्ति का लिंग वचन दूसरे पद के अनुसार होता है। इसका विग्रह करने पर कर्ता व संबोधन की विभक्तियों के अतिरिक्त किसी भी कारक की विभक्ति प्रयुक्त होती है तथा विभक्तियों के अनुसार इसके उपभेद भी होते हैं। इसे आसान भाषा में समझने के लिए को, से, के लिए, में, पर, का, के, की आदि प्रीपोजिशन या कारक चिन्हों का प्रयोग इसमें होता दिखता है। जैसे कर्म तत्पुरुष, कृष्णार्पण, कृष्ण को अर्पण, ग्रामगत, ग्राम को गया हुआ, कर्ण तत्पुरुष, से या के द्वारा, ईश्वर प्रदत्त, ईश्वर से प्रदत्त, हस्तलिखित, हाथ से लिखित, तुलसीकृत, तुलसी द्वारा कृत, संप्रदान तत्पुरुष के लिए, जब किसी को कुछ दिया जाता है या किसी के लिए कुछ किया जाता है। हवन सामग्री, हवन के लिए सामग्री, रसोई घर, रसोई के लिए घर, अपादान तत्पुरुष, जब कोई चीज़ किसी अन्य चीज़ से या किसी चीज़ से अलग होती है। ऋण मुक्त, ऋण से मुक्त, पथ भ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट। संबंध तत्पुरुष, का, के, की, गंगा जल, गंगा का जल, पराधीन, पर के अधीन, मंत्री परिषद, मंत्रियों की परिषद, अधिकरण तत्पुरुष अर्थात लोकेटिव, लोकेशन, स्थान के बारे में पता चलता है। में पर, वनवास, वन में वास, आप बीती, आप पर बीती, द्वंद्व समास, कोपुलेटिव कंपाउंड। जैसा कि हमें नाम से ही पता चल रहा है, कपल अर्थात जोड़ी या दो। इस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं और दोनों पद प्रायः एक दूसरे के विलोम या विरोधी गुण वाले होते हैं, परंतु सदैव नहीं। इसका विग्रह करने पर और अथवा या का प्रयोग होता है। जैसे माता पिता, माता और पिता, गुण दोष, गुण और दोष, पाप पुण्य, पाप और पुण्य। कभी-कभी हमें द्वंद्व समास में ऐसे भी सामासिक शब्द मिलते हैं जिसके बीच में योजक चिन्ह नहीं होता।
साधारणतः द्वंद्व समास में दोनों पदों के बीच एक योजक चिन्ह होता है, लेकिन कुछ स्थिति ऐसी भी होती है जहां वह द्वंद्व समास तो होता है, सामासिक पद तो होता है, परंतु उन उस शब्द के बीच में किसी भी प्रकार का योजक चिन्ह नहीं रहता, उस शब्द में योजक चिन्ह का अभाव रहता है। जैसे कृष्ण अर्जुन, कृष्ण और अर्जुन, शीतोष्ण, शीत और उष्ण। द्विगु समास, न्यूमेरल कंपाउंड। द्विगु का अर्थ होता है दो गाय। अब इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि द्विगु समास का प्रथम पद या पूर्व पद संख्यावाची होता है। इसका विग्रह करने पर समूह या समाहार शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसके विग्रह में समाहार या समूह लगाया जाता है। समाहार का अर्थ समुदाय, इकट्ठा होना या समेटना। ऐसे शब्दों में समूहों की संख्या निश्चित होती है, जैसे त्रिलोक, तीनों लोकों का समाहार, पंचवटी, पांचों वटों का समाहार, पसेरी, पांच सेरों का समाहार, सेर अर्थात एक केजी, एक किलो, पसेरी अर्थात पाँच किलो, त्रिभुवन, तीनों भुवनों का समाहार, त्रिभुवन। समूह का प्रयोग प्रायः साधारण अर्थ में किया जाता है, जैसे नवरत्न, नौ रत्नों का समूह, दोपहर, दो पहरों का समूह, चौराहा, चार राहों का समूह, तिरंगा, तीन रंगों का समूह। कभी-कभी द्विगु समास का प्रथम पद संख्यावाची न होकर उत्तर पद संख्यावाची होता है। ऐसे शब्द बहुत कम हैं, परंतु आपके ज्ञान के विस्तार के लिए ये बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ। पक्ष द्वय, दो पक्षों का समूह, संकलन त्रय, तीन संकलनों का समूह। बहुव्रीहि समास, एट्रीब्यूटिव कंपाउंड। बहुव्रीहि समास का कोई भी पद प्रधान नहीं होता, अपितु ये किसी तीसरे पद के बारे में बताता है। इसका विग्रह करने पर वाला, है, जो, जिसका, जिसकी, जिसके, वह आदि आते हैं। ये अधिकतर पौराणिक पात्र, माइथोलॉजिकल कैरेक्टर होते हैं और दुनिया में केवल एक ही होते हैं। इसका विग्रह पदात्मक या शब्दात्मक ना होकर वाक्यात्मक होता है। जैसे गजानन, गज का आनन है जिसका, वह गणेश। अब साधारणतः हम किसी व्यक्ति का सिर हाथी वाला नहीं देखते। ये दुनिया में केवल एक ही का है, वो है गणेश जी। त्रिनेत्र, तीन नेत्र हैं जिसके, वह दुनिया में एक ही हैं जिनकी तीन आंखें हैं, शिव। चतुर्भुज, चार भुजाएं हैं जिसकी, वह विष्णु। ऐसे साधारणतः किसी व्यक्ति के चार हाथ नहीं होते। षडानन, षट अर्थात छह आनन है जिसके, वह कार्तिकेय। दशानन, दस हैं आनन जिसके, रावण। इन सब समास के अतिरिक्त और कुछ भी समास होते हैं, परंतु एक और समास जिसे मैं यहाँ बताना चाहता हूँ वो है न्य समास। इसमें नहीं का बोध होता है और इसका प्रयोग अधिकाधिक संस्कृत के शब्दों में होता है, जैसे अनपढ़, अज्ञान, अनाचार इत्यादि। जैसे अनदेखा, न देखा हुआ, अनाचार, न आचार, अन्याय, न न्याय, अचल, न चल, नास्तिक, न आस्तिक, अनुचित, न उचित। कर्मधारय और बहुव्रीहि समास में अंतर। नीलकंठ, नीला है जो कंठ अर्थात मयूर, मोर, पीकॉक, उसके कंठ भी नीले होते हैं। ये विग्रह पर निर्भर करता है कि उसे किस समास के अंतर्गत रखा जाए। नीला है जो कंठ मयूर कर्मधारय समास होगा, लेकिन नीला है कंठ जिसका वह, कंठ जिसका वह, ये विग्रह बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आता है और शिव जी का कंठ नीला है तो ये बहुव्रीहि समास होगा। महात्मा, महान है जो आत्मा, कोई भी व्यक्ति, महान है आत्मा जिसकी, वह अर्थात व्यक्ति विशेष, बहुव्रीहि समास। कमल नयन, कमल के समान नयन, कर्मधारय समास, कोई भी व्यक्ति जिसकी आंखें सुंदर हो। कमल के समान नयन हैं जिसके, किसके? विष्णु के, अर्थात बहुव्रीहि समास। पीतांबर, पीत, पीला है अंबर, पीतांबर, पीत है जो अंबर, कोई भी वस्त्र जो पीला है, कोई भी कपड़ा जो पीला है। पीत है अंबर जिसके, वह विष्णु, बहुव्रीहि समास। द्विगु और बहुव्रीहि समास में अंतर। पंचवटी, पांच वटों का समूह अर्थात उद्यान, द्विगु समास। पंचवटी, पांच वटों से घिरा एक निश्चित स्थल अर्थात दंडकारण्य, वह स्थान जहां वनवासी राम, सीता और लक्ष्मण ने निवास किया था, ये बहुव्रीहि समास। पंचमुखी, पांच मुखों का समूह, दिया, द्विगु समास। पंचमुखी दीप, पंचमुख, पांच मुख हों जिसके, अर्थात हनुमान।
उम्मीद करता हूं आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपके पास हिंदी से जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप कमेंट में लिखकर मुझे ज़रूर सूचित करें। यथासंभव मैं कोशिश करूंगा कि उस पर एक वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाऊं। धन्यवाद।